हेलो गाइज, मैं विकास आपका दोस्त स्वागत करता हूं अपने YouTube channel indiancryptoic में। गाइज हम आज ऐसे दो मीम कॉइन को लेकर आए हुए हैं जो कि आपको आने वाले समय में बहुत अच्छा प्रॉफिट देकर जा सकते हैं। बोले तो इनकी प्राइस में जीरो की संख्या ज़्यादा है और आने वाले समय में ये लगभग तीन जीरो को किल काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। बहुत दिनों से आप लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर Bonk और RichQuack पे वीडियो चाहिए, तो फाइनली आज हम आपके सामने ये वीडियो लेकर आए हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम तमाम आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर करने वाले हैं कि Bonk और RichQuack जो है वो किस ब्लॉकचेन को सपोर्ट करता है। यदि आप यहाँ पे अभी के टाइम एक एक हज़ार दोनों में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 2024 के bull Run में कितना तक प्रॉफिट देकर जा सकते हैं और इसकी बर्निंग किस प्रकार से हो रही है। 2024 की जो bull Run है उसमें आपको कौन सा कॉइन करोड़पति बना सकता है और यदि आप मीम कॉइन को 2024 तक होल्ड करते हैं तो प्रॉफिट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। टैक्स फील को लेकर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो गाइस चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ क्रिप्टो के रिगार्डिंग छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट्स देता रहता हूँ। तो चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज सबसे पहले अगर जब मार्केट की बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा मार्केट कैप जो है वो अभी लगभग 1.03 ट्रिलियन का हो चुका है और ये 24 घंटे में लगभग 8 पॉइंट की पंपिंग भी दिखा रही है, 8% की पंपिंग भी दिखा रही है। यानी कि पूरे कॉइन जो हैं उसमें ग्रीन फॉल देखने को मिल रही है और बहुत सारे अल्ट कॉइन जो हैं यहाँ पे लगभग 40 से 50% तक की पंप किए हुए हैं। तो अभी के समय मार्केट जो है वो पूरी अच्छी मोड में चल रही है, पूरा क्रिप्टो मार्केट 8% से ऊपर चल रहा है। बिटकॉइन की अगर जब बात कर ली जाए तो बाईस हज़ार चार सौ छियालीस डॉलर पे लगभग ये ट्रेड कर रहा है। ये भी 24 घंटे में लगभग साढ़े नौ परसेंट की पंपिंग दिखा रही है। इथेरियम की बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1602 डॉलर पे ये ट्रेड कर रहा है और इसमें भी लगभग 8.6% की पंपिंग दिखा रही है पिछले 24 घंटे में। तो मार्केट में ये वाला जो प्राइस है 22,400 का, ये ज़्यादा देर तक टिकने वाला नहीं है। यहाँ से मार्केट आपको थोड़ा सा नीचे और जाता हुआ दिखेगा। ये जो हाइट है थोड़ी सी क्रिएट हुई है, यहाँ पे आपको मार्केट थोड़ी सी नीचे जाएगी ही जाएगी। तो गाइज चलिए फाइनली अब हम बढ़ते हैं Bonk और RichQuack की तरफ कि यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हैं। तो गाइज मैं आपको सीधी सी एक बात बता देना चाहता हूँ कि जिस कॉइन में जीरो की संख्या ज़्यादा होती है वहाँ पे रिस्क भी ज़्यादा होता है और रिवार्ड मिलने के जो चांस होते हैं यहाँ पे ज़्यादा होते हैं। तो यही सोचकर फाइनली आज हम आपके सामने ये वीडियो लाए हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम अगर ये Bonk की आपको 24 घंटे की बेसिक डिटेल दे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी करंट प्राइस जो है वो लगभग इंडियन रुपीज़ में फोर टाइम जीरो थ्री सिक्स की सीरीज चल रही है और ये कॉइन लगभग 6 से 8% की पंपिंग भी दिखा रही है। अगर जिस सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात कर ली जाए तो 56 ट्रिलियन का इसका सर्कुलेटिंग सप्लाई है। मार्केट कैप की बात कर ली जाए तो 24 मिलियन डॉलर का इसका मार्केट कैप है। और अगर जो हम इसकी रैंक की बात करें तो दो हज़ार छह सौ नंबर पे ये कहीं ना कहीं जो है ट्रेड कर रहा है कॉइन मार्केट कैप के अनुसार। ऑल टाइम हाई की अगर जो हम बात करें तो पॉइंट के बाद इसमें three time zero four zero की सीरीज चल रही है और ये कॉइन लगभग अपने ऑल टाइम हाई से अभी इक्यानवे परसेंट डाउन है। होल्डिंग की बात कर ली जाए तो ईथर स्कैन के अनुसार यहाँ पे आपको 300 से साढ़े तीन सौ होल्डर हैं, लेकिन ये होल्डर जो हैं ये आपको अनुमानित नहीं है, इसके जो होल्डर हैं वो करीब 60 से सत्तर हज़ार इसके होल्डर हो चुके हैं। तो गाइज ये तो हो गई Bonk की बेसिक डिटेल। चलिए अब हम बढ़ते हैं RichQuack की तरफ। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसकी करंट प्राइस में यहाँ पे देखिए पॉइंट के बाद सिक्स टाइम जीरो लगे हुए हैं और वन थ्री की सीरीज चल रही है और ये कॉइन जो है लगभग तीन से लेकर पाँच परसेंट तक की पंपिंग दिखा रही है पिछले चौबीस घंटे में। मार्केट कैप की बात कर ली जाए तो पचपन मिलियन डॉलर का इसका मार्केट कैप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और Bonk की आप देखिए तो चौबीस मिलियन डॉलर का है। सर्कुलेटिंग सप्लाई की अगर जो बात कर ली जाए तो चौवालीस क्वाड्रिलियन इसके टोकन जो हैं वो सर्कुलेट है मार्केट में बर्निंग के लिए। होल्डिंग की अगर जो बात कर ली जाए तो एक लाख उनचालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर होल्डर इस कॉइन के साथ जुड़ चुके हैं। ऑल टाइम हाई की अगर जो बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं five time zero two zero की सीरीज जो है इस कॉइन की चल रही है और ये कॉइन लगभग अभी अपने ऑल टाइम हाई से पंचानवे परसेंट डाउन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो गाइज ये तो हो गई Bonk और क्विक की बेसिक डिटेल। आगे आपको और मजा आने वाला है कि इसकी बर्निंग जो है वो किस प्रकार से हुई है और कहाँ तक बर्निंग हो गई है, आने वाले समय में क्या ये तीन जीरो को हटा सकते हैं कि नहीं हटा सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Bonk और क्विक किस ब्लॉकचेन को सपोर्ट करते हैं। तो गाइज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि Bonk जो है वो फाइनली सोलाना पे आधारित है, यानी कि सोलाना नेटवर्क पे ये कहीं ना कहीं वर्क करता है। और अगर जे क्विक की बात कर ली जाए तो यहाँ पे बीएससी यानी कि बाइनेंस स्मार्ट चेन को सपोर्ट करता है। तो ये जो दोनों कॉइन हैं वो एक अच्छे नेटवर्क पे बिल्ड हैं और एक अच्छे नेटवर्क को सपोर्ट करते हैं। यहाँ पे बाइनेंस स्मार्ट चेन और सोलाना एक बहुत ही मजबूत और ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है प्राइस को इंक्रीज कराने के लिए। वहीं पे जो अगला टॉपिक है कि एक हज़ार रुपये अगर Bonk में लगाते हैं या फिर RichQuack में लगाते हैं तो आने वाले समय में यानी कि bull Run में कितना तक प्रॉफिट मिल सकता है, क्या ये तीन जीरो को किल कर सकता है? तो गाइज सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यदि आप एक हज़ार रुपये यानी कि एक हज़ार Bonk में और एक हज़ार आप क्विक में या फिर पाँच सौ रुपये आप Bonk में लगाइए या फिर पाँच सौ क्विक में लगाइए, तो फाइनली यहाँ पे अगर जब हम आपको बताएं तो Bonk आपको हंड्रेड रुपीज़ में लगभग two point seven million token जो है मिल जाएगा। एक सौ रुपया में मात्र आपको दो पॉइंट सेवन मिलियन टोकन मिलेंगे। और वहीं पे अगर जो हम क्विक की बात कर लें तो सौ रुपया में लगभग नौ सौ चौहत्तर मिलियन टोकन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे यदि आप मात्र पाँच पाँच सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पोर्टफोलियो में जो टोकन की संख्या होगी काफ़ी हद तक अच्छी हो जाएगी मात्र पाँच पाँच सौ रुपये में। और आने वाले समय में अगर जे इस कॉइन में मूवमेंट होता है तो आपकी जो पाँच सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट है वो बहुत ज़्यादा हो जाने वाली है। तो यहाँ पे आप पाँच पाँच सौ रुपये का रिस्क ले सकते हैं। और फाइनली मीम कॉइन में यदि आप रिस्क लेते हैं आपको जो रिवार्ड पाने का चांस होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। तो आप अपनी एक बार खुद की रिसर्च करके ही कॉइनों में इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी जो है वो रिस्की मार्केट है और आपकी एक रुपये की इन्वेस्टमेंट या एसआईपी जो है वो आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए बहुत मायने रखती है।
तो गाइज यहाँ पे यदि आप पाँच पाँच सौ रुपये लगाते हैं तो फाइनली आपको बहुत अच्छे खासे टोकन आपके पोर्टफोलियो में बरामद हो जाएंगे और Bull Run में आपको ये प्रॉफिट देकर जाने वाले हैं। ऐसी बात नहीं है कि ये प्रॉफिट नहीं देंगे। Bull Run में हर एक वो कॉइन जो कि आपको एक से दो साल पहले कहीं ना कहीं लॉन्च हुए हैं वो इस वाली Bull Run में आपको प्रॉफिट जरूर देंगी। और रही बात तीन जीरो किल को लेकर, तो तीन जीरो किल में आप जान सकते हैं कि one zero kill is equal to होता है टेन एक्स और two zero kill is equal to होता है हंड्रेड एक्स और three zero kill is equal to हो जाएगा वन थाउजेंड एक्स, यानी कि हज़ार एक्स का प्रॉफिट। ये Bonk और क्यूक हज़ार एक्स का प्रॉफिट मैं आपको हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन हाँ आपको हंड्रेड एक्स का प्रॉफिट ये जो है आपको नेक्स्ट Bull Run में दिखा सकते हैं। जिस प्रकार का इनका बर्निंग है आगे की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि बर्निंग किस प्रकार से हो रहा है, तो आपकी जो ये यहाँ पे लाइन है ये वाली तीन जीरो किल वाली वो क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पे आप पाँच पाँच सौ रुपये का रिस्क ले सकते हैं, वो भी खुद की रिसर्च करने के बाद ही। वहीं पे जो अगला टॉपिक है कि RichQuck बर्न, यानी कि आप देख सकते हैं कि तिरपन पॉइंट छिहत्तर परसेंट टोकन जो है RichQuck कहीं ना कहीं बर्न करा चुका है। यहाँ पे इसकी 100 क्वाड्रिलियन की मैक्सिमम सप्लाई है। 100 क्वाड्रिलियन में से लगभग तिरपन पॉइंट सेवन सिक्स क्वाड्रिलियन जो है टोकन वो बर्न करा दिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और रही बात Bonk की, तो Bonk का यहाँ आप देख सकते हैं कि total supply in airdrop for 50% for Solana user, Solana user के लिए 50% जो है वो कहीं ना कहीं एयर ड्रॉप के रूप में यूज किए हैं। और फाइनली 50% टोकन ये भी जो है Bonk वाले बर्न करा दिए हैं। तो इस हिसाब से कॉइन जो है वो आधे आधे टोकन जो है कहीं ना कहीं बर्न करा दिए हैं अपने पूरे मैक्सिमम सप्लाई का। तो इस सिचुएशन से आप जान सकते हैं कि आने वाली जो नेक्स्ट Bull Run होगी, और यहाँ से बर्निंग भी क्विक में और Bonk में अच्छी खासी चल रही है, ट्रिलियन में कॉइन जो है यहाँ पे बर्न हो रहे हैं। तो आने वाले समय में यही अनुमान आप लगा सकते हैं कि दो साल में या तीन साल में आपको ये अच्छा प्रॉफिट देकर जरूर जाने वाली है कॉइन। तो आप किसी भी कॉइन में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो थोड़ा लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से सोचिए, लॉन्ग टर्म में आपको कॉइन जो है अच्छा प्रॉफिट देकर जाती हैं। वहीं पे जो अगला टॉपिक है कि 2024 की Bull Run में कौन बनाएगा करोड़पति। अब बात रहती है ये दो कॉइन की नहीं, बहुत सारे कॉइन की, मीम कॉइन की हम बात कर रहे हैं खासकर। तो मीम कॉइन को, मीम कॉइन को अगर ये लिया जाए 2024 में, क्योंकि अगर ये इथेरियम और bitcoin की बात कर ली जाए तो इथेरियम और bitcoin की प्राइस जो है वो एक आसमान पे पहुंच चुकी है। यहाँ से कोई एक नॉर्मल व्यक्ति एक bitcoin को नहीं खरीद सकता है। तो ऐसे में क्या करना होगा गाइस, यहाँ पे आपको रिस्क लेना होगा। रिस्क यदि आप लेते हैं तो आपको चांस होते हैं Bull Run में ज़्यादा प्रॉफिट पाने के। तो कहीं ना कहीं अगर ये इस व्यू से देखा जाए तो मीम कॉइन ही आपको 2024 में करोड़पति बना सकते हैं, ये बात तय है, क्योंकि मीम कॉइन में इन्वेस्टमेंट कम में आपकी क्वांटिटी जो होती है टोकन की वो बहुत ज़्यादा मिल जाती है। तो अगर कोई कॉइन जो है अच्छा खासा पंप कर जाता है तो यकीनन आपको प्रॉफिट अच्छा मिल जाएंगे। और फाइनली यहाँ पे आप किसी भी कॉइन को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे सारा चीज़ मैंने आपके सामने बता दिया है कि इसके अंदर भीतर क्या है, अंदर बाहर क्या है, वो सारी चीज़ आपके सामने रख दी है। तो कहीं ना कहीं 2024 जो है वो मीम कॉइन का ही रहने वाला है। भले ही आपको bitcoin एक अलग एटीएम।
दिखा सकता है, लेकिन 2024 मीम कॉइन का ही रहने वाला है। वहीं पे अगला टॉपिक है कि मीम कॉइन को होल्ड करने पर ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि मीम कॉइन को यदि आप होल्ड करते हैं, और हाँ एक बात याद जरूर रखिएगा, यदि आपके पास मान के चलते हैं कि एक हज़ार रुपया है और आप बहुत सारे कॉइन को बाई करना चाहते हैं तो मात्र 20 से 25% आप अपना प्राइस जो है वो मीम कॉइन में ही डालें। बाकी 70 से 75% जो आपके प्राइस हैं वो कहीं ना कहीं बिटकॉइन, इथेरियम और एक अच्छे टोकन में होना चाहिए। ये नहीं कि सारे इन्वेस्टमेंट जो है वो उड़ेल दिए हम मीम कॉइन में। नहीं गाइस, मीम कॉइन में रिस्क ज़्यादा होता है, भले ही आपको यहाँ चांस मिलते हैं रिवार्ड पाने के लिए, लेकिन रिस्क जो है वो ज़्यादा रहता है। तो इन सब बातों का ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। वहीं पे जो लास्ट टॉपिक है कि टैक्स फील वाली वीडियो किसे चाहिए। जी हाँ गाइस, टैक्स फील वाली को लेकर एक दो कमेंट आए हैं। अगर जो आप चाहते हैं कि टैक्स पर एक डेडिकेटेड वीडियो हो जाए, एक पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो हो जाए कि कैसे कैसे करना है, कैसे एक्सचेंज से लिंक करना है टैक्स वाले ऐप को, तो उसके रिगार्डिंग हम आपको वीडियो देने की ज़रूर करें कोशिश करेंगे। लेकिन आपका कमेंट आना चाहिए कि सर हमें चाहिए वीडियो। और टैक्स कहीं ना कहीं आपको देना ही पड़ेगा, टैक्स से आप बच नहीं सकते हैं। टैक्स अगर ये छुपाते हैं तो फिर आपके लिए बहुत ही भारी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो टैक्स को लेकर यदि आप चाहते हैं वीडियो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही क्रिप्टो के रिगार्डिंग अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन आइकन को दबा सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट कॉइन की नेक्स्ट अपडेट को लेकर, तब तक के लिए अपने दोस्त विकास को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, थैंक यू.